इस्टार्टिंग कर चुके हैं इस्टेरिंग घुमा चुके हैं अपने ट्रेक्टर का अभी कुटाई करेंगे चावल का जबर्दस चैलेंज दोनों चैलेंजर के बीच बहुत इत्तगड़ा मुकाबला हुआ था दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं सामने थाली में एक एक अंड़ा एक एक रोटी रखा गया है और साथ में चावल और चिकन रखा गया है तो आज इसी का चैलेंज होने जाए रहा है दोस्तों नमस्तार खाना के लाड़ी यूटूब चैनल में आप सब अस्थागत करते हैं में हूँ प्रमद विसाल आज क्या वीडियो काफी ज्यादा शांदार होने वाला है बहुत ही तगड़ा होने वाला है जितने वाले को 500 रुपए का इनाम दिया जाएगा। और बेल आगान दबाए के आल पर प्रेस करें तो इस तरह कि आपको चैलेंजिंग वीडियो आपको देखने को मिलेगे तो बहुत-बहुत धन्यवाद सभी दर्शकों का खिलाडियों का तो चलिए बुलाते हैं बाकी चैलेंजर को तो दोस्तों दो चैलेंजर हमारे सामने आ और डोनों चैलेंजर चालू हो गया है अपने अपने टार्गेट में और चैलेंज दिखा रहे हैं बहुत जोड़दार जबरदस्त चैलेंज हमारे इस चैनल में खाना खिलाड़ी यूट्यूब चनल में आप सबका स्वागत करते हैं और दो चैलेंजर आ गया हैं के शाट चाव़ल में रहे हैं पानी रहे हैं और रुपेश जी थोडह सा बायट लिए हैं और पानी पी रहे हैं और एधर घमासान आक्रमनल करते हुती हम प्रकाश चैलेंज रुपेज जी पिछले वीडियो में इन्होंने विजयता बना था बहुती जबर्दस्त दोनों चैलेंजर के बीज बहुती तगड़ा मुकाबला हुआ था और यह अभी आज फिर चिकन और अंडे और चावल के साथ दोनों का तगड़ा मुकाबला दोनों ही काफी अनुभवी चैलेंजर है तो बहुती घमासान यहां अक्रमन होता हुआ घमासान चैलेंज होता हुआ मुकाबला बहुती सांदार और एक मिनट सतर सेकंड हो गया है देखते हैं कौन सबसे पहले खतम कर पाते हैं और अभी चिकन में दोनों चिकन ग्रेवी के साथ चावल ख जबर्दस चैलेंजर दिखाते हुए यहां दोनों खिलाडी और जबर्दस अभी चावल और चिकन रोटी में अभी रोटी रखे हैं लाश्ट में रोटी खाएंगे अभी चावल पहले फिनिस कर रहे हैं दोनों ग्रेवी के साथ और आधा किलो चावल दोनों थाली में और चिकन आधा किलो और दोनों थाली में एक एक रोटी और एक एक अंडा तो तगड़े चैलेंजर यहां और दोनों चैलेंजर काफी तगड़े बराबर एक में चलते हुए और रुपेजी आधा रोटी खतम कर चुके हैं और चावल भी दोनों का लगभग आधा से ज़्यादा खतम हो चुका है थोड़ा सा ज़्यादा खतम है उंप्रकाजी का तो दोनों चेलेंजर बहुती काफी तगड़े साबित होते हुए वहाँ चावल रोटी रखा गया था रोटी एक रोटी है और चिकन है अंडा है तो चार-चार विराइटी है यहाँ तो तगड़े चेलेंजर है जो इसके लिए सामिल हुए है तो बहुती सांदार और यहाँ तगड़ा चेलेंज करते हुए दोनों खिलाड़ी और दमखम दिखा रहे है अपना अपना चेलेंज होसला दिखा रहे है और उम्प्रकाज जी आगे आए हैं अभी अभी आगे दिख रहे हैं और रुपेज जी अभी चावल बचाए हैं और तूट पड़े हैं उम्प्रकाज जी रोटी में चावल खतम करके और जबर्दस चलेंग दिखा रहे हैं बहुती तगड़ा मुकाबला यहाँ दोनों की गाड़ी अब ही आगे चल रहे हैं उम प्रकास जी क्योंकि चावल खतम कर लिया है और लेकिन यह भी बड़ी बात है कि उम रुपे जी भी चिकन खतम कर चुके हैं उम प्रकास से ज्यादा चिकन खतम कर चुके हैं अब ग्रेवी में मिक्स करके लिए रहे हैं चावल और जब परताफ चैलेंग दिखाते हुए दोनों चैलेंजर और चार मिनट हो गया है चार मिनट साथ सेकेंड और देखते हैं कितना टाइम लगता है इन दोनों में से कौन विजयता होता है और पांस रुपे की रासी ले पाता है तो पहुती तगड़ा मुकाबला यहां दोनों खिलाडियों के बीच अपना दमखम दिखाते हुए अपना बहादुरी दिखाते हुए दोनों चैलेंजर काफी अनुभवी हैं दोनों के दोनों खिलाडी और पानी के साथ ले रहे हैं प्रगाजी और इधर बहुती अच्छा कभर की हैं रुपेजी बहुती रटी रटी को बाहर कर दे रहे हैं और बाके हड़ी खाना नहीं है भी और जबरदस्ट चैलेंज दिखाते होई अभी चावल खतम होने वाला है सब चिकन खतम कर चुके हैं रुपेजी और थोड़ा सा चावल बचा है ग्रिवी के साथ और आधा रोटी है और एक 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 उम्प्रकास जी थोड़ा सुलो हो गये है और अभी चावल ले रहे हैं जबरदस्ट चैलेंज और थोड़ा सा रोटी बचाये हैं रुपेजी और रुपेजी बहुत ही स्पीट दिखाये हैं और अपने लख्यों के करीब आ चुके हैं उम्प्रकास को पार करते हुई और अभी अंडा खतम कर चुके हैं रुपेजी जबकि उम्प्रकास जी का चिकावन भी बचा है और अंडा भी कोई बात नहीं अपने अपने के सिटी के हिसाब से ले रहे हैं और थोड़ा सा रोटी बचाये हैं रुपेजी बहुत जोड़दार ये चैलेंज दिखाये हैं कि उनको खाना खतम करना है हट्टी चवारानी है और इधर खतम कर चुके हैं रुपेजी छै मिनट थोड़ा सा रुटी बचा था देखते हैं छै मिनट 16 सेकंड हुआ है अभी और जब अधर चैलेंज दिखाये हैं बहुत इस्पीड दिखाये हैं रुपेजी और चै मिनट 27 सेकंड में खतम कर दिया है तो देख़्ाज की इस मुकाबले में उन प्रकास और रुपेज दोनों के बीच में तगड़ा मुकाबला हुआ तो दोस्तों आज के विज़तार ह और रुपेजी जिन्होंने चै मिनट 27 सेकंड में थाली को खतम कर दिया चिकन थाली 500 रुपे का इनाम दिया जाता है तो रुपेजी आपको इनाम की राशी कितना मिल गया है 500 रुपेज दोस्तों आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट कीजिए और इस तरह की इंट्रेस्टिंग वीडियो चैलेंजिंग वीडियो देखने के लिए खाना के लाड़ी यूटूब चैनल को सब्स्राइब क दबागे आल पर प्रेस करें मिलते हैं अगले चैलेंग वीडियो में तब तक लिए जैहीं